नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल आयरवेदिक उपचार में कैसे हैं आप सभी I think स्वस्थ होंगे अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से हमाने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे आईए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं और स्वस्थ जीवन शेली को बाई बाई कर दिजे अब और स्वस्थ रहने के लिए कुछ और गेनिक फूड्स का इस्तेमाल स्टार्ट कर लिजे क्या जाती हैं और जो प्रोसेश्ड और डिबाबंद चीजें आप खा रहे हैं वे आपकी सिहत के लिए कितने हानिकारक हैं ये आपको कई तरह की बिमारिया दे रहे हैं स्वस्थ रहने के लिए कई लोग अपने डाइट में और गेनिक फूड्स को शामिल कर चुके हैं और आप को भी इसके बारे में जानना चाहिए साथ ही साथ इसे अपने आहार का हिस्सा भी बनाना चाहिए तो आज के इस वीडियो में पूनतह जानते इस बारे में कि क्यूं जरूरी है कि आप अपने डाइट में और गेनिक फूड्स को अस्थान दे और गेनिक फूड्स यानि की ऐसा जैविक आहार जिसे केमिकल और पेस्टिसाइड का इस्तेमाल किये बिना उकाया जाता है ये फूड बेमौसम उपलब्ध नहीं होते क्योंकि इनके लिए जैविक खाद तैयार की जाती है जिसके बाद इस आहार को उगाया जाता है बाजार में अगर आपको फ्रेश जानाते हैं तो क्या फायदे होंगे ये जान लिजे जैविक आहार की सबसे बड़ी खासिया तया होती है कि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है ये केमिकल पेस्टिसाइड दवाई या प्रिजरवेटीव रहित होते हैं इसलिए फायदेमंद भी होते हैं जैविक आ इसमारियों से बचाव करने में मदद करता है इसके सेवन से शरीर की रोक प्रतिरोधक शमता मजबूत होती है और कूर्ड जैसी समस्या भी नहीं होती है चुकि इसमें फैट नहीं होता है जिसके कारण आपका वजन भी नहीं बढ़ता है इसके अलावा और्गेनिक फूड का स्वाद बेहतर होता है साथ ही साथ इससे त्वचा भी निखरती है और्गेनिक फूड खरिदते समय ये आपको मालूम होना चाहिए कि ये अन्यब फूड की अपेक्षा थोड़ा महंगा होता है इससे खरिदते हुए ध्यान दें कि इसके पैकेट पर और्गेनिक फूड सर्टिफाइड स्टिकर लगे हो इसके अलावा आप कैसे पहचान सकते हैं ध्यान रखें कि सबसे पहली पहचान तो ये है कि अगर बेमोसम यानि कि फॉर इक जांपल हम सभी जानते हैं कि गर्मियों के दिनों में आम मिलता है अब आपको आम सालों भर मिल जाता है लेकिन ध्यान रखें वो और्गेनिक नहीं हो सकता है क्योंकि हमारे यहां जो मौसम है उसका नेचुरली जो उगता है वो है गर्मियों का मौसम इसके अलावा मिल रहा है तो कहीं न कहीं उसके साथ कुछ छेड़ छाड़ हुई है इसके बाद ही आपको मिल रहा है तो इस और सब्जियों के साथ भी ध्यान रखना चाहिए कि जो मौसमी फल हैं और सब्जियां हैं उनका सेवन ज्यादा करें क्योंकि उसमें आपको चांसे ज्यादा है कि आपको और्गेनिक मिल जाएंगे और्गेनिक अगर फूड नहीं है तो आपकी समस्या बढ़ सकती है आज क परिपेक्ष में देखेंगे तो खास करके शहरी शेत्रों में जो अलग-अलग तरह की बिमारियां हो जा रही है लोगों को उसकी एक मुख्य वजह यहीं है कि यह जो क्रित्रिम खादे इस्तेमाल किया जाते हैं इनकी वजह से खादे पदार्थों में अलग-अलग प्रका का इस्तेमाल करते हैं वो हमारी सेहत के लिए नुकसान दायक हो जाता है कई बार इसलिए जितना कोशिश करें हो सके और गेनिक फूड का सेवन करें आप सुरक्षित स्वास्त और खुश रहेंगे आज की वीडियो रही आप सभी के लिए ऐसी ही नौलेजफूल वीडियो क के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुर जाएं बेल नोटिफिकेशन को ओन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले लाइक कीजिए वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी जरूरत है और कमेंट क जोस्तों